हमारे टोनी भेया जो हाँ अब बहुत अकेले हैं, इनकी कोई लुगाई नहीं है दोस्तो इस तरीके का हमारा मेनेजमेंट है, यह हमारी छोटी सी घुम्टी है हलो दोस्तो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में दोस्तो फाइनली आज मौसम बहुत अच्छा है, आप देख सकते हैं, उधर से सूरज निकला हुआ है बहुत ही अच्छा काफी एनरजेटिक डे है, और अभी हम सुबह की सारी एक्सरसाइज़ करके अपनी छट पे आए हैं और यहां पर बहुत ही अच्छी धूप मिलती है, खास कर सरदियों में, तो अभी इंजॉय करते हैं और आज का बलाग में आप सब लोगों के साथ में सेयर करने वाला हूँ, और अगर टाइम मिला तो हम साथ के भी जाएंगे और थोड़ा बहुत घूमियंगे टहलेंगे, बहुत ही अच्छा दिन है आज का, एक प्रडॉक्टिव डे हो सकता है, तो मुझे लगता है कि अभ जाएंगे अच्छा देखो बहिया यह मारा टोनी है, यह हमारा सबसे प्रडॉट है, इसका नाम टोनी है, और यह वीडियो में वारल होना चाहते है, दोस्तों इनको वारल करो, सुनो इधर देखाव, इधर देखाव, इधर देखाव, इस आएंगे तुम तो सुपर गजब बेज़ जती है यह देख़ए यह सुपर एक्टिव मोड में आ गया है यहां पर छत पे कोई भी बंदर अगर इसको दिखेगा कोई चिडिया अगर दिखेगी यह कहीं से भी कोई सिगनल कोई आवाज कुछ मिलेगा यह इधर देखो यह उधर देखो अगर मैं यह जी आगा है अब इसको लगा है कि हाँ सब कुछ ठीक है तब ही आया है इसका काम है टोटल गाड करना घर को गाड करना हमको गाड करना ठीक है यह हमारा टोनी है यह आप देख सकते हैं हमारे टोनी बहुत अकेले हैं इनकी कोई लुगाई नहीं है इस सब क्या देखना पढ़ रहा है अच्छा है मैंधा हूँ अ है बड़ा लॉनली फिल कर रहे हैं लोग आप लोग किन को इन की लुगाई हमाद्ध करें टोणी कैमेरे बताओ कुछ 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 का तो करोगे को यह ड़ोत कउयाँ है है यह कि दोस्तों एडियों सुन। किस कर लो किस कर लो किस कर लो लीया तोनिक नहीं कर रहा है तोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा गाउं गाउं के बाहर से इसा धिक्ता है यह है वारा ॑ड़ा है हम काफी दूर दूर स और अभी है महाएं अपने गाउं के बाहर एक बगीचे में यह देखिया आपको कुछ दिखाना था यह जो देख रहे हैं आप इसको हमारे यहां बाउर बोलते हैं यह आम का फूल होता है यह देखे पेड़ों में खुब फूल आया है इस पार और यहां पर आप इसमें आम लगेगा तो हमने अपनी आम वाली वीडियो आप सब लोगों को दिखाई थी आप उधर देख रहे हैं बहुत सारा फूल निकला हुआ है इस तरीके से खुब बड़ा सा बाग है और अब इसी के रास्ते हम जाते हैं अपने खेतों के तरफ और वहां पर चलके आपको सकते हैं यहां पर काफी सर्षों लगा हुआ है और फोटा दिख रहा है यह मसूर लगा हुआ है तो फिलाल यह बहुत पत्नी सी पक डंडी है इस पर चलना मेरे लिए मुश्किल हो सकता है फिर भी हम ट्राइब करते हैं अगर नहीं होताता है तो मीचे मीचे जाने की तो फ्रेंट्स अभी हम आच चुके हैं अपने खेत में आप इसे मेरा मिनी किचन गार्डन कह सकते हैं तुकि गाउं के पास में होने की वज़े से यहां पर ताजी सब्जिया जो कि आधनी से उख जाती है उनको देख रेक करके घर तक उसको यूज में लिया जा सकता है तो इस वज़े से यहां पर हमारा आम का बाग भी है तो यहां पर सरसो है और धनिया है लहसुन है आलू है ऐसी सारी चीजों को हम आसानी से उगा लेते हैं तो यह बहुत ही अच्छा है और आपको दिखाते ह तो फ्रेंट्स काफी दिनों के बाद हम अपने खेत में आये और यह हर्याली और यह सारा जो महौल है यह देखके कुछ एक बहुत ही अलग सी पॉजिटिव एनरजी फील होती है तो फिलहाल अभी हम अपने कटहल के बाग में हैं आप सब लोगों के एक बार इसका वीडियो दिखाया था आप देख सकते हैं कि कटहल में अभी फूल आना शुरू हो चुका है यह छोटे-छोटे कटहल लगे दिख रहे होंगे आपको तो यहाँ पर भी अभी कुछ दिन करें के बाद में सौफ के जाएंगे और मैं अपसे लोग को एक यह जानकरी देना चाहता हूं बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि इक्सरसाइज कॉन कॉन सी करें कितनी देर करें देखें यह डिपर नहीं करता है कि मालब लिजए आप लिक पर फोकस कर रहे हैं या किसी एक particular चीज के लिए exercise कर रहे हैं बट ऐसा नहीं है आपका जो part injured नहीं है जैसे कि आपका kidney है आपका heart है आपका आपकी छाती है आपका lungs है जैसे कि फेफड़े ऐसे पूरी body का हमें लगता है कि जब lower body इफेक्ट होती है तो अपर बाड़ी पे उसका लोड जादा हो जाता है तो इस वज़िए से एक सर्साइज तो नार्मल आदमी भी करता है उसको बिजरूरी होती है तो हमें लगता है आप सब लोगों को इस चीज को ध्यान में रखना चाहिए कि एक सर्साइज हर कोई करे और जरूर जरूर करे और ठीक हो जाए तब भी करे क्योंकि एक सर्साइज एक नार्मल सी चीज है जैसे कि आप अपनी गाड़ी को रेगुलर चला के उसको एक्टिव रखते हैं उसकी दुलाई करते हैं मेंटेनेंस करते हैं बहुत सरी चीज होती है तो इस तरीके से इन सब च पाएं मैंने जना कर पाएं लेकिन फिर भी आपको थोड़ा चैलेंज तो अपनी राइफ में लेना ही पड़ेगा हमारा प्रयास ही रहता है कि हम अपने वीडियो के थ्रू आप लोगों तक कुछ पॉजिटिविटी पहुचा पाएं और आप सब लोगों के साथ में कुछ नौलेज शेयर कर पाएं तो आई होब कि हमारे सभी ब्लाग आप लोगों को पसंद आते होंगे और मैं और भी आक्टिव होके आगे ब्लागिंग करने की सोच रहा हूँ बहुत सारे प्लांस हमने पिछले साल बनाए उतना ज्यादा सकसेज नहीं हुए क्योंकि हमारी फैन इसे बनाए रखें और बस यह है कि अगर हमारी वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिलता है तो उसे सीखिए और मुझे सपोर्ट कीजिए बस यही कहना चाहते हैं तो चलिए मिलते हैं घर पर तो अभी हम आ चुके हैं घर पर और अब हम नहाने की तयारी कर रहे हैं आप द अपना जो भी नहाना दोना होता है वो तो करेंगी ही तो पुल मिला के हमारे यह सक दिखाने के मतलब यही रहता है कि यतने भी स्पैनल का इंजरी के पेसेंट हैं वो इस तरीके की एक प्री मैनेजड लाइफ अगर जीएंगे उस तरीके का सारा कुछ जैसे कि आपको नहा गजरी के से अपनी लाइफ कर आसानी से जी सकते हैं और मिलिया और को काफी हल्प ओ फ्रेंड में रेडि ये और यह ऐसे हमारे जिए Şu दिया कि बनी हुई रोी बहुत ही स्वा इसमयरा फेवरिड खाना है ना हुब भागै कि अवी हाग गलाग टेख गूम के रिए लूच अज़ के लिए ख़ाग साथ कर एंज चेश्ट सरे कि अम्हें बूमा क झाल झाल दोस्तो इस तरीके का हमारा management है यह हमारी छोटी सी घुम्टी है यहाँ पर कोई बहुत बड़ा हमारा business नहीं है बट यह है कि यह हमारी motivation का source है और यहाँ पर हम चार लोगों से बात करते हैं थोड़ा अच्छा लगता है और यहाँ पर एक time pass होने का एक बहुत अच्छी एक ब्योस्ता है हमारी तो जो भी है कुल मिलाकर यही है इन चीजों से आप अपने आपको financially motivate कर सकते हैं और आप physically भी motivate कर सकते हैं तो I hope कि यह कुछ छोटे छोटे business ideas आज जो मैंने पिछली वीडियो में बताया था उनको आपको देखना चाहिए और उनमें से जो भी आप कर सकते उसको करना चाहिए तो I hope कि वीडियो बहुत लंबी हो गई होगी तो आप सब लोग बताईए आपको वीडियो कैसी लगी अपना प्यार सपोर्ट ऐसे भी बनाये रखें तो अब हमको यहां पर रात हो जाएगी तो भी वीडियो को यहीं पर end करते हैं